हेलो बच्चों, नमस्कार सभी को, स्वागत है आप लोगों का learn and fun commerce channel पर। English और Business Studies का पेपर आप लोगों का हो चुका है। आज आप लोग Business Studies का पेपर देकर आ चुके हो। English और Business Studies की मैम यानी Nikita Ma'am और Heer Ma'am ने आपको ताबड़तोड़ तरीके से तैयारी कराई। तो मैं बिना क्वेश्चन पेपर देखे, बिना बच्चों के फेस रीड किए ये बता सकता हूं कि पेपर अच्छा ही गया होगा, क्योंकि तैयारी में कोई कमी नहीं छोड़ी, ना आपने छोड़ी ना हमने छोड़ी। अब यही तैयारी हम लोगों को करनी है अकाउंटेंसी की। जी हां, अब ठीक पांच दिन बाद हमारा अकाउंटेंसी का पेपर आ चुका है। तो जिसका मुझे था इंतजार वो घड़ी आ गई, आ गई, आ गई। भैया अब डेढ़ साल, सवा साल हो गया हम लोगों को, मतलब सवा साल से हम लोग, भाई सबसे बड़ा बैच मान सकते हो आप इसको, सबसे बड़ा बैच है ये हमारा ट्वेल्थ स्ट्रीम का ऐतिहासिक बैच कह सकते हो। लास्ट ईयर तो एग्जाम ही नहीं हुआ, लेकिन इस साल एग्जाम हो रहे हैं। उम्मीद नहीं थी तुम लोगों को और वो हो रहे हैं। और तैयारी अभी तक हम लोगों ने बहुत बढ़िया कर रखी है। डीमोरलाइज होने की कोई जरूरत नहीं है। पांच दिन बहुत ज्यादा दिन होते हैं, लेकिन इस बात पर एक महात्मा बुद्ध जी की एक बात याद आई, the trouble is we think we have time. समस्या यह है कि हमें लगता है कि हमारे पास बहुत समय है, जबकि how to utilise time यह बड़ा इंपॉर्टेंट है। पांच दिन को यूटिलाइज कैसे करेंगे। अकाउंटेंसी का पेपर आ गया है हमारा तेईस तारीख को। अब उस पेपर तक पहुंचने के लिए प्लानिंग की बड़ी आवश्यकता है, क्योंकि जो इंसान प्लानिंग करने में फेल हो जाता है वो अपने फेल होने की प्लानिंग कर रहा है। Plan to fail is equals to fail to plan. मतलब कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं चीजें हमारी आने वाले दिनों में प्लानिंग के ऊपर, स्ट्रैटेजी के ऊपर डिपेंड करती है। तो B.st और English का पेपर आपका अच्छा हो गया होगा, अब उसको साइड में रखकर सीधा फोकस करना है हमको अकाउंटेंसी के पेपर में। तो हमारा पांच दिन का आने वाला क्या प्लान है, जिस प्रकार मैम ने भी आप लोगों को लाइव पढ़ा पढ़ाकर रिकॉर्डेड सेशन दे देकर सारी चीजें दोबारा से क्लियर कर दी, ब्रशअप कर दी, जो अभी तक सो रहे थे उनके लिए भी सुनहरा मौका है। Yes, still now you can do it. अभी भी जो हारे हुए थे, भटके हुए थे, या जिनको उम्मीद नहीं थी कि भैया हम भी पास हो सकते हैं, या जिनको ये उम्मीद नहीं थी, वो हैशटैग कैंसिल बोर्ड एग्जाम वाले जो बच्चे थे, भैया अब तो देना पड़ेगा। ठीक है जी, तो अब देना पड़ेगा। अगर आप जाग गए हो तो मैं आपके लिए लेकर आया हूं डे वाइज प्लान कि आने वाले दिनों में आपको मैं कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं छुड़वाऊंगा। एक एक मतलब समझ लो पूरा का पूरा क्रैश कोर्स पांच दिनों में, पांच दिनों के अंदर आपकी पूरी की पूरी अकाउंटेंसी आपके पास होगी। डे वन, एटीन्थ मई, एटीन्थ मई को हम लोग क्या कर रहे हैं, आओ देखो।
देखो, आपका मॉरल बूस्टअप करने के लिए आज का दिन यानी सेवनटीन्थ का दिन आप आराम से बैठो, रिलैक्स करो, हो सके तो थोड़ा बहुत जो आपको आता है उसको ब्रशअप कर लो। और नेक्स्ट डे यानी कल सुबह 18 तारीख को, एटीन्थ मई यानी कल सुबह हम लोग 12 बजे मॉर्निंग में लाइव आएंगे। जी हां, learn and fun commerce channel पर मैं आऊंगा लाइव, और लाइव आकर हर एक चैप्टर की आपको रिवीजन कराऊंगा, सारे concept with questions, with question solving, with concept, journal entries, everything. मतलब कंप्लीट रिवीजन उस दिन दूंगा 18 तारीख को, कंपनी अकाउंट्स यानी इशू ऑफ डिबेंचर पूरा का पूरा लाइव पढ़ेंगे। अपने दोस्तों तक भी ये बात शेयर कर दो कि लाइव पूरी की पूरी पढ़ाई होगी। लाइव सेशन होगा मॉर्निंग 12 बजे, और उसी दिन इवनिंग में सारे हम देखो मॉर्निंग में हम लोग सारे कॉन्सेप्ट पढ़ लेंगे, इवनिंग में सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस चैप्टर के विद सॉल्यूशन, मतलब मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन आप कह सकते हो। ये अगर आपने समझ लिया और ये आपने कर लिया, 7 नंबर पक्के हो गए। आपको पता है ना ये चैप्टर 7 मार्क्स का है और कुछ मेहनत नहीं है, बहुत इजी चैप्टर है। सारे important question with solution recorded form में शाम को 6 बजे वो लेक्चर प्रीमियर हो जाएगा। ठीक है जी। अब इन दोनों दिन के जो भी डाउट होंगे हम अगले दिन भी कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि अगले दिन फिर यानी नाइनटीन्थ मई को मैं आ रहा हूं लाइव दोबारा पढ़ाने सुबह 12 बजे। टाइम नोट करते रहे, इसको अपने फोन के अंदर फीड कर ले, क्योंकि मिस नहीं होनी चाहिए क्लास, मिस नहीं होनी चाहिए। लाइव का इंटरेक्शन का मजा अलग होता है, ऑल्दो वो आपको स्ट्रीम्ड जो चीज है वो मिल जाएगी बाद में, लेकिन जो लाइव में आप में से डायरेक्ट लाइव डाउट लेंगे हम लोग, वो अलग ही आनंद आता है। तो complete revision of non profit organisation, पूरा का पूरा चैप्टर एक ही बारी में, जितना भी समय लगे आराम से हौली हौली बच्चों को एब्जॉर्ब कराते हुए कॉन्सेप्ट प्लस क्वेश्चन एनपीओ पढ़ेंगे। सुबह 12 बजे हम लोग लाइव मॉर्निंग, कब? नाइनटीन्थ में, डे 2। उसी दिन अब देखो सारे क्वेश्चन तो हमने कर लिए, आपको पता है कि अकाउंटेंसी छोटी छोटी एडजस्टमेंट्स, इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट्स पे डिपेंडेंट होती है। तो यहां पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो हम कर चुके होंगे, अब हम पढ़ेंगे जो छोटी छोटी एडजस्टमेंट हमको तंग करती है या उनका एक क्विक रिवीजन कर लेंगे। शाम को रिकॉर्डेड वर्जन 6 बजे, सुबह लाइव, शाम को रिकॉर्डेड। ठीक है जी। बीच बीच में छोटे शॉर्ट्स, ट्रिप्स, टिक्स मैं आपको देता रहूंगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। डे 2 डन हो गया है। डे 3 ट्वेंटियथ में, ट्वेंटियथ में यानी अगले दिन मैराथन, बिल्कुल ठीक सुना आप लोगों ने, सुबह 9 बजे से लेकर मैराथन स्टार्ट हो जाएगी। पार्टनरशिप के बड़े बड़े 3 चैप्टर, रिटायरमेंट, डेथ, डिसोल्यूशन, पूरी की पूरी पार्टनरशिप डे नंबर 3 यानी ट्वेंटियथ मई को हम एब्जॉर्ब करेंगे, रिवाइज करेंगे। जिसने अभी तक नहीं पढ़ा वो आराम से बैठकर 3 4 5 घंटे लगाएंगे हम लोग, और वो लाइव सेशन मॉर्निंग 9 बजे से हमारा स्टार्ट हो जा, हो जाएगा। उसके बाद फिर भी कसर पूरी नहीं हुई, पहले कॉन्सेप्ट समझ लिया, क्वेश्चन भी कर लिए, हर एक ढंग का क्वेश्चन कर लिया, इसकी इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट और उनकी ट्रीटमेंट भी रिवाइज करा दूंगा दोबारा से। जो छोटे छोटे छुपा रुस्तम नाम की जो छोटी छोटी एडजस्टमेंट आती है, जो पेपर में हमको तंग करती है, मतलब 5 एडजस्टमेंट में से 4 तो आती, जो एक नहीं आती, मैं उसी एक की बात कर रहा हूं, वो हम यहां पर क्रैक करेंगे। शाम को रिकॉर्डेड 6 बजे, ठीक है जी, पूरा दिन होगा आपके पास एब्जॉर्ब करने का। शाम को इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट और उनका ट्रीटमेंट देख लेना, पूरी की पूरी पार्टनरशिप डे नंबर 3 पे क्रैक। डे नंबर 4 twenty first of May, इसके अंदर हम पूरी की पूरी पार्ट सी की मैराथन कराएंगे। यानी एक बहुत विशाल चैप्टर है, आपको पता है, उसका नाम है कैश फ्लो स्टेटमेंट, वो होगा। Secondly comparative and common science, छोटा पैकेट बड़ा धमाका, भैया 3 नंबर पक्के हैं उस क्लास के अंदर, उस लाइव सेशन के अंदर, उस लाइव मैराथन जो कि हमारी 10 बजे स्टार्ट होगी। कितने बजे स्टार्ट होगी? 10 बजे। ध्यान रखें टाइम थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है, लेकिन आपकी कन्वीनियंट के अनुसार रखा गया है 9 बजे। 9 बजे हम लोग मैराथन करेंगे। 9 बजे इसलिए रखा कि ताकि हम लोग लंबे समय तक आराम से बैठकर पढ़ पाए, कोई रोकने टोकने वाला ना हो। यहां पर काम थोड़ा कम होगा क्योंकि सिर्फ 2 चैप्टर होंगे। कैश फ्लो स्टेटमेंट माना बहुत बड़ा चैप्टर है और कंपैरेटिव आधे पौने घंटे में निपट जाता है। तो पूरा का पूरा हम लोग कंप्लीट पार्ट सी पढ़ने वाले हैं 10 बजे लाइव मॉर्निंग, ठीक है जी। तो मतलब दोबारा से मैं आपको रिवाइज करा दूं, डे 1 12 बजे लाइव, शाम को रिकॉर्डेड। डे 2 12 बजे लाइव, शाम को 6 बजे रिकॉर्डेड। डे 3 9 बजे लाइव मैराथन होगा, शाम को 6 बजे लाइव, 6 बजे रिकॉर्डेड। सुबह फिर ट्वेंटी फर्स्ट में सुबह 10 बजे, ट्वेंटी फर्स्ट में अभी मैं कह रहा हूं शेड्यूल बना लो, मार्क कर लो, आप अपना अलार्म लगा लो। 10 बजे आएंगे हम लोग ट्वेंटी फर्स्ट मई को लाइव। क्या करेंगे? पूरी की पूरी एनालिसिस वाली किताब और सीएफएस सबसे धमाकेदार चैप्टर है, सारी इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट जो नीचे लिखी आएगी या छुपी हुई होंगी, सारी की सारी एडजस्टमेंट, छोटी छोटी बातों का ट्रीटमेंट, ये तुम्हारा भाई तुमको बता देगा 6 बजे।
शाम को छह बजे। अब यहां पर हमारा चौथे दिन के अंदर ही चार दिन पूरा सिलेबस खत्म। बहुत मेहनत करने वाले हैं बेटा आप भी और हम भी मिलकर इस पड़ाव को पार करेंगे, अकाउंटेंसी के पेपर में फतेह हासिल करेंगे। डे फाइव बचा हुआ है अभी, डे फाइव ट्वेंटी सेकेंड में ही अभी हमारे हाथ में है। एक पूरा का पूरा सैंपल पेपर सॉल्व करेंगे। आपको पता है बत्तीस पेपर की शीट आएगी, कुछ कुछ शीटें खाली होंगी और कुछ शीटों में आपको ऑलरेडी फॉर्मेट बनाकर दिए हुए होंगे। उसको क्रैक कैसे करना है ये हम आपको लाइव मॉर्निंग दस बजे के आसपास पूरा डिटेल्ड वर्जन दे देंगे और शाम को हम थोड़ा सा रिलैक्स करेंगे। मैं अपने बच्चों को कहता हूं कि सात साढ़े सात बजे के आसपास आपको अपनी पढ़ाई बंद कर देनी होती है। पेपर से एक दिन पहले, चाहे पूरे साल कुछ पढ़ा है या नहीं पढ़ा, इसके बाद कुछ नहीं करना। या आओ हंसी मजाक की बातें करेंगे, छोटी मोटी ट्रिप्स लेंगे, ट्रिक्स लेंगे और आपको मैं थोड़ा सा मोटिवेट कर दूंगा, आप मुझे मोटिवेट कर देना। ये वाली क्लास रिकॉर्डेड ना रखकर हम लोगों ने लाइव, जी हाँ, ट्वेंटी सेकेंड मई को दो बारी लाइव आऊंगा, दस बजे सुबह और शाम को छह बजे, with tips and tricks and jokes. समझ रहे हो, हंसी मजाक और कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा रिलैक्स करने की कोशिश करेंगे कि ताकि बर्डन ना ले, प्रेशर ना ले, टिप्स एंड ट्रिक्स कि पेपर में भी बर्डन और प्रेशर ना ले। हो जाता है कैलकुलेशन नहीं मैच होती, हो जाता है कि हमको एक एडजस्टमेंट नहीं आएगी, तो क्या करना चाहिए कि ताकि बर्डन ना आए और वो ठीक भी हो जाए। हाँ जी बिल्कुल बताऊंगा, मुझे पता है इसके पीछे एक राज जो कि मैं आपको बताऊंगा लाइव इवनिंग छह बजे, कब, बाईस तारीख और तेईस तारीख को तो आप अपना पेपर देकर आ ही जाओगे और जैसे ही पेपर देकर आओगे मैं आपको फिर यहां खड़ा मिलूंगा। आपका पूरा पेपर का सॉल्यूशन मैं आपको बताऊंगा तेईस तारीख को। अगले दिन फिर मैं एक या डेढ़ बजे आपको जैसी पेपर मेरे हाथ लगेगा मैं यहां पर लाइव आकर आपको बता दूंगा कि क्या क्या ठीक है और क्या क्या गलत है। ऑल्दो ऑल्दो उसको इतना सीरियसली नहीं लेना, लेकिन फिर भी हम लोग ये जांच सकते हैं कि कितना ठीक है कितना नहीं। क्यों? क्योंकि उससे अगला पेपर हमारा Economics और मैथमेटिक्स का है। हो सकता है ये पेपर बहुत अच्छा चला जाए, हो सकता है कुछ कमी रह जाए, तो वो आपको आंसर की जो है वो हमको नेक्स्ट डे यानी तेईस तारीख को जैसी पेपर देकर आओगे मैं फिर आपके सामने लाइव होऊंगा और आपको बताऊंगा कि क्या एग्जैक्ट आंसर थे। बात की बात है यार, पहले आपको ध्यान रखना है, दोबारा से रिवाइज कर लो। एटीन्थ में फर्स्ट डे हम सुबह कंपनी अकाउंट पढ़ेंगे बारह बजे, शाम को छह बजे इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का रिकॉर्डेड लिख लिया। दूसरा उन्नीस तारीख को दो बजे उन्नीस तारीख को 12 बजे हम लोग लाइव सेशन देंगे एनपीओ का, लाइव सेशन एनपीओ पूरा का पूरा, शाम को 6 बजे इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट का रिकॉर्डेड। उसके बाद डे थ्री की बात करोगे तो मैराथन होगी सुबह 9 बजे से, सुबह 9 बजे से मैराथन, सारे इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट शाम को 6 बजे रिकॉर्डेड फॉर्म में आपके पास। 21 तारीख को भी हम लोग पूरी मैराथन कर रहे हैं पार्ट सी की, सुबह 10 बजे, 9 बजे नहीं, 12 बजे नहीं, कितने बजे? 10 बजे, और हम रिकॉर्डेड सेशन देंगे सारी इंपॉर्टेंट छोटी छोटी एडजस्टमेंट का शाम को 6 बजे। और 22 तारीख संडे के दिन आपके साथ पूरा दिन बिताऊंगा, सुबह करूंगा sample paper solve in a unique way कि कैसे समय पर अपना पेपर खत्म करें, 32 शीटों में खत्म करें और कैलकुलेशन फास्ट कैसे करें। उस दिन बताऊंगा आखिरी दिन कि ताकि हमारे पास एक ऐसी ट्रिक याद रहे जो हम पेपर में इंप्लीमेंट कर पाए। 10 बजे सुबह लाइव, शाम को 6 बजे टिप्स एंड ट्रिक्स और कुछ मजाकी बातें। गॉट इट? तो आप लोगों ने अब आज के दिन थोड़ा रिलैक्स हो जाना है। कल सुबह हम आपसे मिलेंगे 12 बजे, किसके साथ? कंपनी अकाउंट्स के साथ। कुछ करना चाहते हो आज के दिन तो कंपनी अकाउंट्स की कुछ एंट्रीज या जितना अभी तक आपको आता है थोड़ा बहुत लेकर रिवाइज कर लो, वरना चाहो तो रिलैक्स कर सकते हो, क्योंकि आने वाले 4 से लेकर 5 दिन बड़े मेहनती होने वाले हैं, तो मेहनत करेंगे, उससे पीछे नहीं हटेंगे। और हमारे नंबर कहाँ जाएंगे? कहीं नहीं जाएंगे, नंबर भी यहीं आएंगे। पहली पेपर इतना छोटा है, 12-13 क्वेश्चन आने हैं, आराम से बैठकर वो सॉल्व हो जाएगा, टेंशन लेने वाली बात नहीं है। ठीक है जी, तो मिलेंगे आपसे कल सुबह 12 बजे लाइव विद कंपनी अकाउंट्स। कहां पर? Learn and fun commerce channel पर। अपने साथ, आपको तो पता ही है, दोस्तों के साथ भी इस बात को शेयर करें कि ताकि भला हो तो सबका हो। ठीक है जी, हम चाहते हैं सब बच्चों का भला होना चाहिए कि ताकि जो अभी तक नहीं पढ़ा वो पढ़ ले, या जो पढ़ चुका है वो भी एक अच्छी ग्रोथ प्राप्त कर ले। गॉट इट? तो कल सुबह 12 बजे company accounts live on learn and fun commerce. Bye bye.